आज sequence and series को हमें start करते हैं, इसके पहले हम लोगों ने permutation and combination को खतम किया है, तो आज sequence and series का पहला lecture है, तो सबसे पहले हम sequence and series में समझते हैं कि sequence और progression का मतलब क्या होता है, ठीक है, तो heading देते हैं, sequence, sequence और इसी को बहुते हैं, progression, ठीक है, मैं दुनों को लेंगा, तो sequence और progression, तो इसको जो समझते हैं, इससे पहले समझते हैं, कि arrangement, arrangement, arrangement of numbers which follows a particular rule, each called sequence, इसके काने का मतलब हो कि एक arrangement होगा, नमबर का, जो एक particular rule का follow करता होगा, एक particular rule को follow करता होगा, कोई भी हो सकता है, और उससे क्या बोलेंगे, sequence बोलेंगे, आइस पूर एक्जामपल से समझते हैं, एक्जामपल से, अब माल लते हैं, हम एक्जामपल के लिए दो दिए 2, उसके बाद 5, उसके बाद 8, उसके बाद 11, ऐसे, डश, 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 अब देखिए, यह एक rule है, कैसे, कि यह इसमें 2 plus हो रहा है, इसमें 3 plus हो रहा है, फिर इसमें 3 plus हो रहा है, इसमें 3 plus हो रहा है, तो यह सब क्या हो रहा है, इसमें plus होते होते जा रहा है, हाना तो एक rule को follow कर रहा है, उसी तरह एक और भी rule हो सकता है, माल लते हैं, कि अब यह हो गया, 20 हो गया, ठीक है, यह 20 हो गया, यह 15 हो गया, अब देखिए अब ये और उसके बाद 10 हो गया, और 5 हो गया, अब ये भी एक rule हो गया, कैसे, ये 20 हो गया, उसके बाद 15 हो गया, उसके बाद 10 हो गया, 5 हो गया, हनक, ये भी एक minus हो रहा है, 5 minus हो ते एक rule बन रहा है, particular rule को follow कर रहा है, ये भी एक rule हो गया है, ठीक है, ये minus हो रहा ह और यह प्लास हो रहा था इसमें 3 प्लास हो रहा था ठीक है अब यह भी हो सकता है कि एक सटेन नंबर मल्टिप्लाई भी हो सकता है माल लेते हैं 2 फिर उसके बाद फिर हो सकता है 4 फिर उसके बाद 8 16 ऐसे भी हो सकता है देखिए अब आप बता सकते हैं कि इसकी आगे क्या हो देशे 2, 2 हो गया, 4 हो गया, 8 हो गया, अब 8 के बाद आप डिरेक्ट बता सकते हैं, फिर उसके बाद 32, ऐसे आप बता रहा है, कि हाँ एक रूल को फोलू कर रहा है, यह क्या हो गया, यह multiply हो गया, ठीक है, उसी तरह एक और भी हो सकता है, divide भी हो सकता है, अब मालते हैं, कि हो फोलू करते जा रहा है, इसे, यह क्या हो गया, यह divide हो गया, तो एक certain rule को जो follow करें न, उसी को क्या बोलते हैं, sequence, वीचे को क्या बोलेंगे, sequence, ठीक है, तो अब दखिए, यह जो plus और minus वाले हैं, यह जो plus और minus अगर हो रहा है, plus और minus, यह दोनों को हम एक category में रखते हैं, जिसे बोलते हैं, अर्थमेटिक, अर्थमेटिक पोर्गरेशन, इसे को क्या बोलते हैं, यह पी बोलते हैं, अब plus और minus वाले हो क्यों में लेते हैं, और जो multiply और divide वाले को, हम कहते हैं, जो मेट्रिक पोर्गरेशन, जो मेट्रिक प्रग्रेशन जीपी सोट फॉर्म बोलते हैं अब देखिए हम पलस और माइनस को एपी बोलते हैं और मल्टिप्लाई और डिवाइड को जीपी क्यों बोलते हैं इसको भी समझते हैं तो पलस और माइनस को एक साथ कैसे रखते हैं तो देखिए इसको हम समझते हैं कि पलस और एक होता है plus minus दोनों को एक किया जा सकता है multiply divided को किया सकता है now for example की और हम यहां बता रहे हैं कि जैसे यहां पर देखिए यह five में से माइनस two को किये यह माइनस किय आप उसके बाद 5 पलस और यहाँ पर माइनस 3 अब जग सका है यहाँ पर महीं पलस किया तो यह दोनों झाल नहीं हो रऴा16M हो गया फार vote फारे स्रेशाय अये छोड़ा घ़ता है दोनों नहीं होता है ठीक है उसी तरह मालते की 5 डिवाइडres लिए 5 divided 2 लिए अब इसे को हम ऐसे कर सकते हैं 5 into ठीक है 1 by 2 तो यह देख रहे हैं यह भी 5 by 2 हो गया और यह भी 5 by 2 गया दोनों मतलब कहने का हुआ कि divide और multiply दोनों एक ही जयसा है इसको मैं चेंज किया जा सकता है प्लस को माइनस में चेंज किया जा सकता है और डिवाइड को मल्टिप्लाई में चेंज किया जा सकता है लेकिन प्लस को मल्टिप्लाई के साथ नहीं किया जा सकता है तो इसलिए जो प्लस और माइनस हो तो उसे AP बोलेंगे और डिवाइड और मल्टिप्लाई हो तो GP सीरीज का मतलब क्या होता है फिर समझते हैं सीरीज सम आफ ओल टर्ण्स ओफ दर सिक्वेंज इज कॉल्ड सीरीज कॉल्ड सीरीज कहने के मतलब होगा कि जितने भी टर्म सीक्वेंज का होगा जितने भी टर्म सीक्वेंज का होगा उस सब में अगर प्लस कर दे सम कर दे सब को ओल टर्म को सम कर दे तो क्या हो जागा सीरीज येगा ग्जामपल जैसे वाला 2 था और उसका 5 था, 8 था, 11 था, यह ग्जामपल था, आइसे तो sequence हो गया लेकिन अब हम series को समझतीं के लिए यहाँ पे plus लगा देंगे, यहाँ plus लगा देंगे, यहाँ plus लगा देंगे, जैसे example number one में दिया हुआ था कि ऐसे दिया हुआ था कि अगर two, उसका 5, 8, 11, ऐसे दिया हुआ था ठीक है ऐसे ऐसे दिया हुआ था यह तो plus हो रहा है थीरी, 3, plus हो रहा है तो यह ap हो गया अगर minus में होता तो यह ap हो जाता, लेंकि multiply and divide होता था यह पिन नहीं होता तो इसके क्या होगा कि जो यह 5 में से 2 गटाएंगे तो यह 3 होगा फिर इसमें से गटाएंगे तो यह भी बराबर होगा मतलब कहने क्या होगा कि इसको फर्स्टरम बहुत सकते हैं T1 इसको T2 इसको T3 और इसको P4 तो इसके second वाले terms को first वाले term को minus करेंगे फिर इसके next वाले terms और previous वाले term को minus करेंगे तो equal आना चाहिए अब जो equal आएगा उसे बोलते है common difference जैसे t2 में से t1 को minus करेंगे यह क्या रहा है 3 आ रहा है उसी तरह t3 में से t2 को minus करेंगे तो यह भी 3 आएगा t4 में से t3 को minus करेंगे यह भी 3 आएगा कैसे आप देखे t1 में t1 t2 में से t1 को minus करेंगे तो यह भी 3 आ गया इसको denote कियाता है d से छोटा d से या कहीं कहीं cd से भी denote कियाता है तो यह note d समझ में आया अब देखे इसी को हम इस बार टर्म में लिख सकते हैं जैसे t2 क्या था t2 क्या है 5 minus 2 अब t3 में से क्या है t3 आपका 8 minus 5 यह भी 3 हो गया अब उसका t4 क्या 11 minus उसके बाद 8 यह भी 3 हो है ठीक है तो इसी को हम टर्म में समाजते हैं कि इसको ऐसे लिख सकते हैं कि t2 t2 minus t1 ठीक है t2 minus t1 उसके बाद फिर होगा t3 minus t2 बराबर t4 minus t3 ऐसे ही करते करते अगर minus होगा तो tn minus tn minus 1 होगा ठीक है tn minus tn minus 1 होगा अब दखिए ap के लिए हमको minimum 3 term होना चाहिए एक्जामपल के लिए ap के लिए क्या होना चाहिए एन की जो value होगा वो 3 से कम नहीं होना चाहिए और इस पर एक्जामपल जैसे माल लेते हैं कि यहां पर 2 ले लिए 4 ले लिए ठीक है अब हम यहां पर next term हम नहीं ले रहे हैं दोई term है तो आप यहां से जज नहीं कर सकते है है कि यह term ap में है यह jp में है ठीक है इसलिए ap में और gp में हों समझने के लिए आपको minimum 3 term को होना जरूरी है जैसे यह दो term है अब यहां पर 6 लिख देंगे तो यह ap में हो जाएगा अगर यहीं 8 कर देंगे तो gp में हो जाएगा यह ap में हो जाएगा gp में हो जाएगा ठीक है तो यह minimum 3 term चाहिए अब हम समझते हैं एनग टर्म ऑफ एन एपी अब एनग टर्म का एपी निकालने के लिए अब जैसे मालते एग्जामपल के लिए जैसे मालते हैं कि जो भी term होगा जैसे देख रहा है ना यह एक टर्म कम हो रहा जिसे ऩे से इसमें से माइनस को रहे थी थी ये क्या हो गया यह फस्तर माँं में हो गया ना उसी तरह इसको माइनस करेंगे जैसे एकजामपल के लिए देखें तो आपका मालत है इपी में 2, 5, 8, 11 यह ले लिए ठीक है अब मालत है कि इसका जो है लेड़ फर्स्ट टर्म एख और बोग लेंगे और सी डी कमण डिफ्रेंस डी हो गया तो जो फर्स्ट टर्म होगा टी वन उ आपका इसमें आईड़ आफ होगा कैसे आब देखे इसमें जो है फर्स्ट टर्म एख हो गया यह हो गया first term अब जो D है D तो 3 हो गया ना D 3 तो अब इसमें D add करेंगे first term में यहाँ पे first term 2 है अब D कितना है 3 तो यह add करेंगे तो यह देखिए 5 आगया मतलब second term मुझे मिल रहा है यह वाला term उसी तरह second term में यहाँ पे अगर 3 में 5 में हम common difference add करेंगे तो उसके next वाला term मिल रहा है next वाला यह टागया उसी तरह माल लेते हैं कि T1 यह है D तो common difference और उसके बाद T2 जो होगा तो इसमें क्या होगा T2 जो होगा दूसरे number में क्या जोरी है यह common difference 3 जोरी है ना D इसमें क्या होगा A plus D यह हो गया और A D हो गया यह जोरी है अब उसी तरह T3 रहेगा तो इसमें क्या आइड करेंगे A plus 2D उसी तरह T4 रहेगा A plus 3D उसी तरह T5 जो निकालना होगा A plus 4D मतलब कोहने कहँगा कि एक से कम रहेगा अगर 6 रहे तो यह 5 4 है तो 3 3 है तो 2 मतलब एक रहे उसी तरह हमको TN निकालना होगा तो क्या करेंगे TN equals 2 तो A plus अब A कम करना है तो N minus 1 A कम कर दिये और उसका D भी तो है यह D यहाँ पर D तो A आपका फर्मूला हो गया TN का ठीक है TN का फर्मूला हो गया अब हमको जो इसमें परना परेगा हमको हमको manually जो है निकालना परेगा A first term उसके बाद D common difference उसके बाद N ठीक है number of top और उसके बाद हमको TN भी निकालना परेगा उसके बाद ASN भी निकालना परेगा यही हमको निकालना परेगा कोई एक बिया रहेगा यह निकालना परेगा ठीक है तो example से हम इस वाले फर्मूला को समझते है अगर हम example लेते हैं example अब जैसे हम नहीं बोल रहा हूं कि कोई term है जैसे 2 है उसके बाद 5 है 8 है 11 है ऐसे करते करते जा रहा है ठीक है ऐसे करते करते हमको जा रहा है तो इसके 8 तर्म मतलब यहाँ पर कुछन लिख दे find इसी example में find 8 term हमको आठवा तर्म क्या होगा ऐसे बढ़ते बढ़ते आठवा नंबर पर जैसे 1, 2, 3, 4 आठवा नंबर पर यहाँ पर क्या होगा कौन सा नंबर होगा यहाँ पर यहीं निकालना है तो इसमें ऐसे निकालेंगे अब देखिए मेरे लिए यह क्या होगया यह 2 दिया अब D निकालने के लिए D निकालने के लिए T2 में से इसको माइनस करेंगे तो D आ जागा 5 में से 2 गया तो 3 दिया गया ठीक है अब A न मुझे दिया है 8 निकालना है A न दिया हुआ है 8 ठीक है अब हमको TN निकालना है यह वाला TN तो TN का जो फर्मूला अभी बता है कि A पलस N माइनस 1 इंटू D यह तो फ्रूब भी किये है ठीक है अब A क्या दिया हुआ है अब इसको में कालकुलेटर्स भी कर सकते हैं डायरेक्ट और ऐसे भी तो मैं बता रहा हूँ पहले तो A मुझे 2 दिया है और N माइनस 1 एन क्या दिया है 8 दिया है तो 8 में से 1 गया 7 7 हो 23 यह आजाएगा 8 नमबर पर 23 कैसे देखिए अब इसको प्रूब भी करते हैं अब 11 हो गया न 11 के बाद होगा 13 उसके बाद क्या होगा 15 17 19 उसके बाद 23 देखिए यह कितना होगा यह जगा पांच छोव साथ शोरी यह तो तो तीन पांच पांच तीन आठ आठ तीन एगारा एगारा तीन एगारा तीन 14 14 तीन 17 17 तीन 20 अब 20 आतीन 23 देखिए 1 2 3 4 5 6 7 और 8 तो देखिए 8 नमबर पर क्या आ गया 23 मतलब यह होगा फिर समझे 2 5 8 11 11 में 3 प्लस करेंगे 14 14 में 3 प्लस करेंगे 17 17 में 3 प्लस करेंगे 20 20 में 3 प्लस करेंगे 23 23 में प्लस करेंगे 3 26 26 में 3 प्लस करेंगे 29 अब देखिए हमको आठ वा निकलना था ना तो 1 2 3 4 5 6 7 8 आठ नमबर पर यही 23 आया मैंने यही निकाला है परमुना से तो यह तो हमने ऐसे निकाला है लेकिन अगर बोल दे सवा टर्म निकाले, पचासवा टर्म निकाले तब तो इसी फर्मुला से अब निकाले गा न कि ऐसे किजेगा नहीं, तो इसलिए यह निकालते हैं, ठीक है चारी अब ASN के बारे में पढ़ते हैं, मतलब ASN मतलब Sum of तो महाम लेते हैं कि Sum of Sum of in terms अगर some of in terms के बारे में हमको पर्णा हो an ap अब हमको some of in terms के बारे में पर्णा है ठीक है तो जैसे some of in terms का जो formula होता है n by 2 ठीक है a मतलब first term plus tn या l यसी को बोलते हैं या an ठीक है हो गया यह formula यसी को tn को बोलते है N भी लिखा हुआ है book में या L भी लिख सकते हो last term इसका मतलब हुआ last term ठीक है last term ठीक है last वाले अब जखिए इस वाले फर्मूला यह तो फर्मूला हो गया जब first term और last term दिया रहेगा तो sum ऐसी direct निकाल सकते हैं ठीक है, अगर यह नहीं दिया रहा है, तो एक और फर्मूला हो सकता है, जैसे महाले तो a से निकोल स्टू होता है, n बाई 2, ठीक है, और हम tn का फर्मूला क्या परते हैं, तो tn का फर्मूला अभी just हमने बताया था, कि a plus n minus 1 into d, यह पर हैं, तो अब हम क्या करेंगे, इसके जगा लिख देंगे, यहाँ पर यह, तो अब देखिए, तो a plus, अब tn के जगा हम यह वाला चीज को लिख देते हैं, तो a plus n minus 1 into d, यह tn के जगा लिख दें, अब n by 2, हो गया, अब उसका n minus 1, ठीक है, उसके बाद d, यह भी होगा फर्मूला, यह इसी से, तो a s n का फर्मूला यह हो गया, जब n निकलना हो, इसमें यहाँ पर यह भी हो गया, ठीक है, अब example से हम clear करते हैं, example लेते हैं, ठीक है, example समझते हैं, example, example, example ले रहे हैं कि अगर यहाँ दिया होगा है, 3 plus 5 plus, उसके बाद 7 plus, 9 plus, 11 plus, ठीक है, उसके बाद 13 plus, 15 plus, 17 plus, ऐसे करके रहें, अब यह पूछ रहें, इसका sum कितना होगा, total sum निकाल यह, हाँ न, इसका जो फर्मूला होगा, यह direct आप निकाल सकते हैं, कैसे, यह वाले फर्म क्योंकि last term मुझे दिया हुआ है, तो last term और first term को plus करेंगे, तो last term क्या है, first term पहले दिया हुआ है, यही फर्मूला है, यह फर्मूला को हम ऐसे कर सकते हैं, first term a plus l by 2 into n, यही चीज़ वाए, देखिए, यही वाला फर्मूला है, same, इसको क्या लिख सकते हैं, a plus, a plus n, और n, और यह वाई 2, यह ही है, यही फर्मूला को मैंने लिख, तो यहाँ पर देखिए, first term क्या है, 3 है, तो 3 plus और यह क्या है, 20, थत नहीं, यह हो जागा, 7, 17, divide by 2, divide by 2, I into n कर देंगा, into n, n कितना है, n जो है, हमारा number होता है, अब n जो है, हमारे कितना है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, त 8 दिया है, तो 8, यह हो जागा, आपका 20, 17, पर 10,20, 20 by 2 हो जागा, Pakistan, यह हो जागा, 8, यह कितना हो जागा, तो यह हो जागा, 4, आयह कर जागा, तो 80, इस सुम करेंगे न, इसका, इस सुम करेंगे न, तो इसकà 80 हो जागा, इस सं, اسं, के पर्मूला से, तो asn मुझे find करन से आपको यह सब मिसिंग कर दे यह सब नहीं दे यह कट दिया और डाइरेक्ट पुछ रहा है कि यह T जो है यहां से पलस करते करते यह T यह यहां तक यहां तक जो है आपका कितने नंबर पे आया हुआ है इसके फर्मूला के लिए यह बनाएंगे देखिए तो लास्ट टर्म माइनस फर्स्ट टर्म लास्ट टर्म माइनस फर्स्ट टर्म डिवाइड वाई अब डिवाइड किसे करेंगे दी से मतलो कमन डिफरेंस है ठीक है आप पलस वन कर देंगे अब देखिए लास्ट टर्म क्या दिया हुआ है लास्ट टर्म सेवेंटीन है तो सेवेंटीन माइन यह first term 3 है divide by common difference 5 में से 3 गया 2 plus 1 तो यह जगा आपका 17 में से 3 गया 14 14 बटा 2 यह जगा 17 17 में से 3 गया 14 14 बटा 2 plus 1 तो यह जगा 7 plus 1 equals to 8 तो यह 8 नमबर पे है कौन सा यह देखिए यहां से count कीजिए 1 2 3 4 5 6 7 8 यह नमबर तक की है यहां से यहां तक का ठीक है तो यह आप निकालीजिए यहां से यहां तक ठीक है यह भी find कर सकते हैं आप यहां से अगर यह sum निकल गया लेकिन अगर direct आपको यह और यह दिया रहा है सीदे आपको बोला कि last term यह वाला दिया रहा है और यह नहीं दे यह नहीं दे यह सब खतम है अब पूछ रहा है कि जो 17 कितने नमबर पे है 17 जो आया है total यह कितने नमबर पे है तो यह 8 नमबर पे है ठीक है यह भी prove करके दिखा दिया उसी तरह आप उसमें भी निकाल सकते find the sum of number sum of number between यह between short form में लिख दिये between अब देखिए हम between 500 अब देखिए यहाँ पर यह जो between है न यहाँ पर आपका form भी लिख सकता है फ्रॉम भी लिख सकता है between के बतले फ्रॉम भी लिख सकता है मैं बताऊंगा between 502 ठीक है 1000 विच विच आर डिविजेवल डिविजेवल बाई 13 अब दखिए हमको जो नंबर दिया हुआ है 500 से लेकर 1000 के बीच में और डिविजेवल बाई कितना सवन चाहिए 13 से कितने नंबर हो सकते हैं इसको बनाना अगर हमको फ्रॉम दिया हो तब तो हम इसको भी इंक्लूड कर लेंगे 500 को भी इंक्लूड कर लेंगे लेकिन अगर नहीं दिया है between इसको इग्नोर करेंगे इसको भी इग्नोर करेंगे ठीक है तो आप इसको अगर निकालना आए कि 500 होगे तो पहले यह निकालने के लिए आप क्या कीजिए इसको 500 ठीक है पलस 13 है तो 13 डिवाइड बाई 30 आइंट्यू मल्टिप्लाई कर दीजे 13 यह कीजेगा तो आपका हो जाएग फायन सो तेरा डिवाइड तेरा इंट्यू आपका आग्या यह अगर सिर्फ मल्टिप्लाई अभी नहीं किये अब अगर यहां 13 है ठीक है तो यह आजएगा 39.46 ठीक है यहां 13 हराये गए अब यह जो 39.46 है न तो आप इसको 39 कर लिजिए इसको जो फ्रेक्शन के पार्ट वाले को इग्नोर कर दीजिए बिट्यून में ठीक है और इसको मल्टिप्लाई कर जिए 13 से यह 39 इंट्यू 13 यह जएगा 507 तो यह फर्स्ट अब इसमें जो रहेंगे तो कितना हो जागा 507 आप इसमें जो रहेंगे तो कितना हो जागा 520 फिर 13 जो रहेंगे तो 533 अब इसका निकालिए 1000 कभी तो निकालना परेगा तो उसी तरह 1000 कभी निकालेंगे तो 1000 ठीक है 76.92 इसको क्या इंक्लूट करेंगे यह आगे आपका 76.92 इसको भी इंक्लूट करेंगे कि नहीं लेना है तो अब देखिए इसमें हमारे लिए कौन-कौन जो पॉइंट दिया हुआ है तो अब हमको यह दिया है फार्स्ट टर्म यह दिया है 507 ठीक है उसको डी दे दिया है 13 क्योंकि इसमें से माइनस करेंगे तो डी कितना जागा 13 ठीक है आप उसके बाद टीन भी दे दिया है टीन कितना दिया है 988 988 ठीक है अब हमको एन फाइंड करना है और हमको एसे फी फाइंड करना है यह भी फाइंड करना है ठीक है तो एन निकानने के लिए तो मैंने बताई वा तो अल्रेडी ठीक है चाहें तो आप फर्मूला से भी निकाल सकते हैं यहां से भी यह से भी न साथ प्लस एन दिया है इस वर बनाई है यह तो बहुत एक्वेशन आ जागा दिमाग खराब कर देगा लेकिन हम बता रहे हैं आप डाइरेक्ट एन निकानने के लिए आप क्या जी किजिए अगर लास्टर दिया है तो लास्टर माइनस फर्स टर्म डिवाइड वाइड डी प प्लस वन कर देंगे तो यह करेंगे तो कितना आजाएगा नौसो अठासी माइनस 507 और उसके बाद फिर डिवाइड करना है 13 से दिवाइड प्लस वन यह आजाएगा आपका 38 डाइरेक्ट अंसर आजाएगा 38 अंसर आजाएगा तो यह निकला आप इससे भी निकाल सकते है यह equation के फॉर में आजाएगा दिमाग खराब कर देगा उसी तरह आप असन भी निकाल सकते हैं असन कैसे निकालेंगे असन का फर्मूला मैंने बताया था कि लास्ट टर्म दिया हुआ है तो इसके लिए मैंने था एन बाई 2 और एल प्लस फॉर लास्ट टी एन ठीक है इस प अब इसको करेंगे तो यह मेरा हो जाएगा आपका 500 इस और यह प्लस है यह प्लस है ना इस तो 988 प्लस 507 और यह जगा उसके बाद 1495 इंटु 19 यह जगा 28 चालिस पांच अंसर आ जाएगा एसन का मतब इसको अब इसको पांसो साथ से लेकर यहां तक जोरेंग तब इतना होगा यहां तक सम करेंगे तब इतना हो जाएगा टोटल जोरने के बाद ठीक है लेकिन अगर मुझे कहें कि 507 से डिवाइड लगने वाला 988 तक के बीच मे कितने नंबर होंगे तो यह 30 होंगे है सब्या चलिस phenip me in ko समझते तो discussions manage की तरह है जैसे मालते हैं कि यहां पर Этот focal की लिए था कि ठीक है इंग्जामपल यहां पर त्री लिए फाइव लिए उसका सेवेन लिए नाइन लिए इलेवन लिए ठीक है और उसका थाटिण आरिन एपि आर इन आर इन एपि अब देखे यह एपि में कैसे 3-5-7-9 प्लस और माइनस हो रहा है यह एपि में ठीक है देख रहे हैं तो यह दो प्लस हो रहा है अब जो है यह यह यहाँ सिया तक हो यह जो 1-2-3 है ना इसको बोलेंगे 293 एना four है तो इसको बोलेंगे four arithmetic means ठीक है इसको four arithmetic means मतलब किस ने between three and sixteen के बीच में मीन है ठीक है अब एग्जांपल समझते हैं अगर suppose that यह और यह देदे आख हमको यह निकाला हो तो वह कैसे निकालेंगे ठीक है तो example के लिए समझते हैं कि find 5 arithmetic means ठीक है अर्थमेटिक means अब जो 5 arithmetic mean निकला हैं कि 128 और यह रहेगा आपका इस लास्ट में टू इसके बीच में जो पांच अर्थमेटिक में निकलना है तो यह तो रहेगा यह लेवन एटू एट्री एफोर और यह फाइब यह निकालना है मुझे ठीक है यह आरिन एपी में है यह भी आरिन एपी में होगता है क्योंकि यह Stephen है यह और यनि कालना है यह तो हमने यह दिया हुए है आपको यह दिया हुए है यह दोनों A, 2 दिया हुआ है, इसको ऐसे कर लिजे, तो आपको ऐसे कर सकते हैं, 2 यह दिया हुआ है, यह कितना अब टर्म है, A plus 6D, कैसे निकला, क्योंकि अगर A plus Arian में D जोड़ते हैं, जैसे, आपका यही इसी वाले में देखे, 3 plus 2 plus 5 है, तो इसमें क्या है, तो यह फर्स टर्म हो गय T1, A, और T2 निकालने के लिए, A plus D आड़ करते हैं, इसमें मतलब 3 में common difference, 2 आड़ करेंगे 5, तो यह 3 plus 2, 5, उसी तरह T3 निकालने के लिए, A plus 2D करेंगे, 2 और D, तो उसी तरह हमको 7 टर्म है, तो 6D एक कम करते हैं, ठीक है, तो यह 2 दिया हुआ है, पलस A कितना दिया जे, D, 6D तो D नहीं है, तो 6D, अब इसको माइनस करेंगे, तो 2 माइनस 128, इकवस टू 6D, तो इह आपका हुजागा 116, माइनस कितना होजागा, 126, इकवस टू 6D, तो D एकवस टू जो निकालेंगे, माइनस यह कितना होजागा, इवाइड देंगे, 126 से, 126 इवाइड कि यह होजागा 21 तो minus 21 दी निकल गया इसका जो दी निकल गया अब दी निकल गया तो आपका term निकल जागा कैसे तो अब देखिए a1 मतलब निकल लेंगे यह वाला a1 क्या होगा a1 equals 2 होजागा t2 यह हो गया यह मिन में जो होगा अगर 4 अर्थमेटिक मिन है तो जो अर्थमेटिक मिन बनेगा 6 बनेगा क्योंकि 4 इधर और 2 इधर इधर 6 होगा तो यह a1 हो जागा यह t2 ठीक है क्योंकि यह इसको बोलेंगे a1 यह तो यह भी यह टर्म है तो इसी तरह यह t1 हो जागा तो इसका क्या हो जागा a plus d अब 128 दिया हुआ है यह 128 है प्लस d कितना है d जी यह 21 माइनस 21 अब इसको करेंगे तो कितना हो जाएगा यह हो जागा आपका जो शोल्प किजिएगा उसको उसी तरह फिर a2 निकान लाओ तो यह 2 निकानने के लिए क्या करेंगे यह 2 मतलब t3 a plus 2d आप देखेते हैं यह कितना है 128 प्लस फिर आपको कितना निकालना है d5 तक निकानना है तो आपका यह हो गया अगर इसी में अगर आपको बोले कि sum निकानने के लिए अगर मालत है कि find sum of 5 arithmetic means between 128 and 2 इसके बीच के sum निकानना तो कुछ ना इसी वाले फर्मूला को हम क्या करेंगे यह हम लोगों ने सिखा हुआ था और अपी में कि यह क्या हो जाएगा कि n into a plus b by 2 कर देंगे इसी में निकल जाएगा कैसे तो इसमें कहा है पांच है तो 5 से multiply कर देंगे 5 से multiply और a plus b 128 plus 2 कर देंगे डिवाइड बाइ 2 इसका निकल जाएगा sum निकल जाएगा ठीक है चलिए इसको देखिए और enjoy कीजिए और channel को subscribe जरूर कीजिए thank you so much